नमस्कार and welcome to Study IQ my dear friends. मैं हूं Prashant Mavani. I hope you all are doing good. Hello. तो आज 2 January है और आप देख सकते हैं कि एक नई शुरुआत हमने की है। आज से आप मुझे देख पाएंगे राइट ऑन योर स्क्रीन। तो फ्रेंड्स, 2 January है और दिन है सैटरडे। दिन की शुरुआत करना चाहूँगा इस पिक्चर और इसके नीचे एक कोट है, leap and the net will appear. यहाँ पर लीप का मतलब है कि साहस कीजिए, थोड़ा साहस अगर आप करेंगे, राइट, थोड़ा एक कैलकुलेटेड रिस्क अगर आप लेंगे तो यही कैलकुलेटेड रिस्क जो है उसी के साथ एक बाई प्रोडक्ट के तौर पर आपको सेफ्टी भी मिलेगी। You know, you will not fall down. अगर किसी चीज़ को आप कर रहे हैं और if you give your hundred percent, अगर आपने अपना जो भी है, आपका जो भी टैलेंट है, आपका, आपकी जो भी कैपेसिटी है, वो सारी चीज़ें अगर आपने उसमें पिरो दी है तो यकीन मानिए भले ही उस पर्टिकुलर चीज़ में आप सक्सेसफुल ना हो, लेकिन आप दूसरी किसी फील्ड में डेफिनेटली वो टैलेंट जो है, वो स्किल जो है, वो मेहनत जो है, वो कभी वेस्ट नहीं होगी। तो leap and the net will appear. आज हमारे टेबल के ऊपर हैं चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। क्लियर कनेक्शन, ये फोर जी और टेलीकॉम के साथ जुड़ा हुआ टॉपिक है। द सेकेंड डोज, ये कोविड नाइन्टीन के साथ जुड़ा हुआ टॉपिक है। देन एक आर्टिकल लिखा है हमारे फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट के जज एम बी लोकुर साहब ने, बहुत ही अच्छा आर्टिकल, इट्स अबाउट ऑर्डिनेंस। और लास्ट में इंस्टेंट लोन ऐप्स के बारे में बात करेंगे। This one is from Times of India. बाकी के तीन आर्टिकल्स जो हैं वो the Hindu newspaper में से हैं। Dear friends, new year sale is on. हमारे सभी स्मार्ट कोर्सेज के ऊपर UPSC के लिए एक डेडिकेटेड स्मार्ट कोर्स है, इसके ऊपर भी आपको फ्लैट 50% डिस्काउंट मिल रहा है। एक्स्ट्रा 5% डिस्काउंट मिलेगा when you will use this code new year five. Six January तक ये ऑफर वैलिड है। Make the most out of this offer. Clear connection, the end of the interconnection usage charges, IUC. आपको पता है कि जियो ने एक एडवर्टीजमेंट की थी कि 1 January से आपके कॉल्स जो हैं, वॉइस कॉल्स जो हैं, वो जियो फ्री कर देगा। तो आईयूसी क्या होता है? इंटरकनेक्शन यूसेज चार्जेस का मतलब यह है कि फॉर एग्जांपल लेट्स से कि ये जियो है और यहाँ पर है what we have, Idea, Airtel, right. तो अगर आपके एक फ्रेंड हैं जो एयरटेल यूज़ कर रहे हैं तो आप जियो, अपने जियो फ़ोन में से अगर आप उनको, या फिर जियो कनेक्शन में से, जियो के कार्ड में से अगर आप एयरटेल को कॉल करते हैं तो क्योंकि अब जियो की सिस्टम जो है वो एयरटेल के सिस्टम के साथ कनेक्ट होगी, तो क्योंकि आप एयरटेल के सिस्टम यूज़ कर रहे हैं तो you have to pay a bit of charge. तो ये था interconnection usage charge. One telecom operator paid a charge to another on whose network a subscriber's voice call was completed. एक वॉइस कॉल कब कंप्लीट होता है? आप एक्स हैं, आप वाई को कॉल करना चाहते हैं तो आपके फ़ोन में से किया, लेकिन यहाँ तक जियो है और बाकी एयरटेल जो है, ये जो कनेक्शन हो रहा है और एयरटेल आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है आपके यूज़र को कि आप वाई के साथ कनेक्ट कर सके, तो इसको लेकर एक चार्ज था। ये बहुत ही लेमेंस लैंग्वेज में मैंने आपको ये चीज़ समझाने की कोशिश की, I am sure ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो now companies should focus on upgrading their networks and service. अब ये इंटरकनेक्शन यूसेज चार्ज जो है वो ख़त्म हो चुका है कल से, यानी कि 1 January 2021 से। तो अब कंपनीज जो हैं, टेलीकॉम कंपनीज को क्या करना चाहिए? Telecom companies should focus on networks. बहुत सारे गांव ऐसे हैं, बहुत सारी जगह ऐसी हैं, इनफैक्ट कुछ सिटीज़ में भी ऐसा होता है कि सिटी एरिया में भी आपको नेटवर्क के इश्यूज होते हैं। कई आपके फ्रेंड्स आपको कहते होंगे कि हमारे घर में इस पर्टिकुलर टावर या फिर इस पर्टिकुलर कंपनी का इश्यू है, या फिर किसी को जियो नहीं मिलता है, किसी के वहाँ पर एयरटेल नहीं पहुँचता है। तो ये सारी चीज़ों को सॉर्ट आउट करना चाहिए और अच्छी सर्विसेज, अच्छे प्रोडक्ट्स के कॉल ड्रॉप कम हो, आप बात करें और कॉल कट गया तो ये सारी चीज़ें ना हो, इंटरनेट जो है ये फ्लॉलेस रहें, आपको एक स्पीड, एक standard speed all across the board मिले। ऐसा नहीं कि कई जगहों पर अच्छी स्पीड, कई जगह पर बहुत ही कम स्पीड। तो ये जो एक गैप है कि कहीं पर आपको बहुत ही अच्छी स्पीड मिलेगी और कहीं पर बहुत ही कम, तो ये चीज़ ना हो, इसके ऊपर टेलीकॉम कंपनीज को फोकस करना चाहिए। ये जो एक मेजर है, ये आईयूसी को हटाने का मेजर जो है वो लगभग एक साल तक डिले किया गया था बाय TRAI। ट्राई ने इसको डिले किया था और ट्राई का मानना ये था कि बहुत सारे ऑपरेटर्स जो हैं वो इस चीज़ को लेकर फिलहाल रेडी नहीं हैं। Now we know dear friends कि हमारे देश में 4G जो है वो काफ़ी प्रोलिफरेट हुआ है। ये काफ़ी बहुत सारे लोगों ने, पर्टिकुलरली जियो के आने के बाद बहुत सारे लोगों ने 4G कनेक्शन लिया, क्योंकि स्टार्टिंग के टाइम पर जियो ने इसको फ्री रखा था और जितने लोगों के पास 4G फ़ोन था तो फ्री में सिम कार्ड मिलता था और आई थिंक लगभग एक साल तक उन्होंने अपनी सर्विसेज भी फ्री दी थी। तो लोगों ने फ्री डेटा यूज़ किया, फ्री कॉल्स यूज़ किए और उनको एक फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस हुआ कि 4G जो है उसकी स्पीड क्या है और कैसे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, थिंग्स लाइक that.
तो ये एक बहुत बड़े रेवोल्यूशन के तौर पर साबित हुआ। और मुझे याद है कि ये जो कंपनीज़ हैं, मीन्स फोर जी अवेलेबल था, ऐसा नहीं है कि जियो ने ही हमारे देश में फोर जी इंट्रोड्यूस किया है, लेकिन जियो की एंट्री जो है ये अपने आप में एक बहुत बड़ी एंट्री थी, क्योंकि उससे पहले वोडाफोन और एयरटेल ये कुछ एक जी बी, वन जी बी अगर आपको यूज़ करना है तो use to pay like three hundred four hundred rupees per month, लेकिन जियो ने इसको फ्री कर दिया। तो एक रेवोल्यूशन आया और फिर दूसरी कंपनीज जो हैं उनको भी अपना फोर जी जो है वो उसकी प्राइजेस कम करनी पड़ी और प्राइजेस ड्रॉप हुई तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने फोर जी को अपनाया। I give you just one example, right, four G के सक्सेस के बारे में। अब देखिए कितनी सारी यूट्यूब चैनल्स हैं हमारे देश में, इंक्लूडिंग study iq. कितनी सारी यूट्यूब चैनल्स जो हैं उनके सक्सेस के पीछे one of the main reason is four G revolution. हमारे देश में सबसे ज़्यादा यंगस्टर्स जो हैं वो मोबाइल के माध्यम से वीडियोस को देखते हैं, यूट्यूब या फिर इंटरनेट को एक्सेस करते हैं। तो ये चीज़ हो पाई because of this free connection, या फिर फ्री या फिर कम पैसों में, एक अफोर्डेबल प्राइस में ये सारी चीज़ें उनको मिलने लगी। इकोनॉमिक सर्वे 2019, 2019-20 ये कहता है कि इंटेंस कंपटीशन जो है इसकी वजह से प्राइवेट प्लेयर्स भी ड्रॉप हुआ। आपने देखा कैसे वोडाफोन, फिर एयरटेल, दूसरी कंपनीज भी थी, तो ये कुछ कंपनीज मर्ज हो गई, वोडाफोन आइडिया मर्ज हो गई क्योंकि अकेले सर्वाइव करना पॉसिबल नहीं था। एयरटेल ने भी आई थिंक पैसे बोरो किए थे और ये सारे ट्रबल्स चल रहे थे उनके, क्योंकि जियो की एंट्री आई तो एक इतनी इंटेंस कंपटीशन हो गई कि वो सर्वाइव, बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो लॉस मेकिंग कंपनीज हो गई। But anyway it is good at the end of the day, beneficial था कस्टमर्स के लिए। लेकिन रूल्स एंड रेगुलेशंस ऐसे होने चाहिए कि किसी की मोनोपोली ना हो। Competition is always good for customer. अगर पाँच छः अलग अलग ऑपरेटर्स आपको अलग अलग चीज़ें ऑफर कर रहे हैं तो वो कम्पीट करेंगे एक दूसरे के साथ, you know, और इस इसका फ़ायदा होगा कंज्यूमर या फिर कस्टमर को। बीएसएनएल और एमटीएनएल, बीएसएनएल ने बहुत सारे लॉसेस किए as we know. BSNL, one reason why BSNL successful no नहीं हो पाया, उसके पीछे मेन रीज़न यही है क्योंकि वो जो एक ड्राइव होनी चाहिए, क्योंकि बीएसएनएल एक गवर्नमेंट की कंपनी है तो आप परफॉर्मेंस दे, आप परफॉर्मेंस ना दे, आपकी सैलरी तो आपको मिलती ही जाएगी। आपके ऊपर कोई ऐसा प्रेशर नहीं है कि आप इतने कार्ड्स या फिर इतने नए कस्टमर्स लाए। तो ये सारी चीज़ें थी। और एक पुरानी परंपरा थी जब लैंडलाइन कनेक्शन सिर्फ बीएसएनएल के द्वारा प्रोवाइड किए जाते थे, तो फ़ोन डेड हो गया, आप कंप्लेन लिखवाते हैं तो एक महीना भी लग सकता है, डेढ़ महीना भी लग सकता है। तो साल में लगभग एक महीना तो आपका फ़ोन जो है वो बंद रहता था। तो कोई ऐसा कंपटीशन नहीं थी, तो कोई ऐसा परफॉर्मेंस का प्रेशर नहीं था, लेकिन बदलाव आए और बीएसएनएल अपने आप को चेंज नहीं कर पाई। अब सरकार के सामने ये भी प्रश्न उठता है कि क्या इन कंपनीज को बंद किया जाए। कुछ टाइम पहले ये प्रश्न उठा था, लेकिन सरकार ने फिर डिसीजन की लिया कि बंद नहीं करते हैं, let's continue with BSNL. Four G की बात करें तो ये एक आप आंकड़ा जो है ये आप देख सकते हैं। ये जियो की एंट्री के बाद सितंबर 2017 तक हमारे देश में 196.9 मिलियन लोग 4G के सब्सक्राइबर थे। आप जून 2019 में देखिए, राइट, 517.5 मिलियन, हमारे देश की पॉपुलेशन का लगभग 50% जो एक वर्ग है वो 4G use करता है और बहुत पोटेंशियल भी है। लगभग 50% जितने लोग बाकी के जो टोटल इतने सब्सक्राइबर हैं हमारे देश में 1165.46 मिलियन सब्सक्राइबर, ये मोबाइल वायरलेस सब्सक्राइबर्स हैं और इनमें से लगभग 50% जो है वो 4G का इस्तेमाल करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अभी और 50% है जिनको 4G दिया जा सकता है। और अब वक्त आ भी चुका है कि आईयूसी के साथ साथ अब आईयूसी ख़त्म हुआ है तो ऐसी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए कि जो लोग 2G और 3G use कर रहे हैं उसी प्राइजेस में लोग ज़्यादा, मीन्स उनको उनको उनका एक अपग्रेडेशन होना चाहिए, 4G का एक्सपांशन होना चाहिए कि मिनिमम हर एक व्यक्ति जो है उनके पास 4G तो हो ही। अब एक दूसरा प्रश्न ये भी आता है कि क्या हर एक व्यक्ति को इसकी आवश्यकता है? The answer is no. I will give you example of my maternal grandmother. मेरे जो नानी माँ हैं तो उनको कोई 4G की आवश्यकता नहीं है। She lives in a village और उनके पास एक सिंपल सा जो हम कहते हैं फीचर फ़ोन है। लेकिन अगर लेट्स से उनका कार्ड निकाल कर किसी आप uh, किसी स्मार्टफोन में यूज़ करें तो उसमें 4G सर्विसेज आनी चाहिए, इतना किया जा सकता है। अब यूज़ करें ना करें दैट्स अ डिफरेंट थिंग, लेकिन मिनिमम 4G, क्योंकि अब देखिए दुनिया के दूसरे देशों में USA, South Korea, then you have China, तो ये सारे देशों ने 5G के ट्रायल्स को लॉन्च भी कर दिया है। तो ट्राई हमेशा से ये ये ऑर्गेनाइजेशन जो है इसका कहना ये है ट्राई का कि कंज्यूमर वेलफेयर जो है उसको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता है कि कंज्यूमर को राइट चॉइस मिले, राइट प्राइस में उनको चीज़ें मिले और अच्छी services, good quality of service customers को मिले। तो अगर ये एक ओवरऑल टारगेट, ये तीन चीज़ें ट्राई अगर अचीव करना चाहता है तो स्पेक्ट्रम की प्राइसेस जो हैं वो भी कम होनी चाहिए। फिर दूसरे जो लाइसेंसेस, अननेसेसरी जो लाइसेंसेस हैं, ये सारी चीज़ें हटा देनी चाहिए। थोड़ा फ्रीडम टेलीकॉम सेक्टर को भी देना चाहिए। और जितना ये टेलीकॉम सेक्टर पेनिट्रेट होगा, जितना स्प्रेड होगा, जितनी ये four G five G services, क्योंकि फ्यूचर अब फाइव जी हमसे बहुत दूर नहीं है। आई थिंक 2022 में तो फाइव जी हमारे देश में अलग अलग जगहों पर हमें देखने को मिलने लगेगा। And by twenty three every one of us would be using five G. तो अब फोर जी का पेनिट्रेशन जो है वो हंड्रेड परसेंट तो आई थिंक होना ही चाहिए। So that's basically everything in this particular topic. Uh, badly priced spectrum could lead to auction failure. ज़्यादा प्राइसेस हैं तो ऑक्शन जो है वो फेल होंगे, कोई आएगा ही नहीं आपके स्पेक्ट्रम्स खरीदने के लिए। डियर फ्रेंड्स, आज के लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए check out my Telegram channel. अगर आज का वीडियो पसंद आता है तो please hit the like button, lecture को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर ज़रूर करें और हमारी चैनल study I Q education को सब्सक्राइब करना ना भूलें। The second dose, second dose जो है ये यूके ने अब टोटल तीन ऐसे वैक्सीन्स हैं जिसको ग्रीन सिग्नल, ग्रीन फ्लैग मिल गया है यूके में। थर्टीएथ December को एस्ट्राजेनेका की जो कोविड वैक्सीन है उसको ग्रीन सिग्नल दे दिया, इमरजेंसी यूज ऑथोराइजेशन ग्रांट किया गया एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन को। तो टोटल तीन वैक्सीन हो गए हैं यूके में। डियर फ्रेंड्स, मैंने कुछ टाइम पहले आपको एमआरएनए के बारे में विस्तार से समझाया था। तो जो फाइजर हैं, जो मॉडर्ना की वैक्सीन है, ये दोनों वैक्सीन्स mRNA वैक्सीन प्लेटफॉर्म के ऊपर बनाई गई हैं। एस्ट्राजेनेका जो है ये एक बहुत ही वीक वर्जन जो है इस वायरस का, एडिनो वायरस, इसका इस्तेमाल करता है। तो ये एक डिफरेंस है, ये डिफरेंस आप सभी को पता होना चाहिए। ये कोई नया टॉपिक नहीं है एमआरएनए और ये एडिनो वायरस। तो I am not going into too much details of it, लेकिन अगर आप नए हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि एमआरएनए वैक्सीन जो है वो एक आर्टिफिशियल, एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि आर्टिफिशियल ऐसे प्रोटीन्स क्रिएट किए गए हैं और आपकी बॉडी में ये वैक्सीन जब जाती है तो वो यू नो ऑटोमेटिकली जब भी वायरस आपको अटैक करेगा तो ये सिंथेटिक मटेरियल जो है वो एक डिफेंस सिस्टम क्रिएट कर देगा। और यहाँ पर जो नॉर्मली क्या किया जाता है, अगर आप पोलियो की वैक्सीन को देखें तो पोलियो की वैक्सीन में भी यही होता है कि एक वीक वर्जन जो है उस वायरस का इंजेक्ट किया जाता है, फिर बॉडी हमारी यूज टू हो जाती है और फिर जब भी वो वायरस हमें अटैक करता है तो क्योंकि वो वीक वायरस को फाइट कर लिया था तो वो सिस्टम हमारे पास है और हमारी बॉडी के पास है, and then भी our body fights with the new virus. तो ऐसे ही ये काम करता है। ये बहुत ही लेमेंस लैंग्वेज में मैंने आपको समझाया है। Now the thing is, कि ये जो वैक्सीन है एस्ट्राजेनेका की, उसकी खास बात ये है कि आप इसे टू डिग्री से माइनस एट डिग्री, तो टू डिग्री सेल्सियस से अगर ड्रॉप होते जाएं हम तो माइनस एट डिग्री सेल्सियस तक ये रेंज है इसकी। इस रेंज में अगर आप इसको स्टोर करें और ट्रांसपोर्ट करें तो ये वैक्सीन की क्वालिटी ऐसी ही रहती है, ये डैमेज नहीं होगी। तो this is a good news. Good news इसलिए क्योंकि जो करंट हमारे पास सिस्टम है, यूके की नहीं हमारे देश की भी बात करें तो माइनस एट जो है it's not a big number. दूसरी बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ हैं, वैक्सीन हैं जो हम इस टेम्परेचर में स्टोर करते हैं। तो ऑलरेडी ये सेटअप हमारे पास है, खास करके डेवलपिंग देशों के लिए जिनको कई बार ग्लोबल साउथ कहा जाता है, राइट। ग्लोबल साउथ का मतलब है डेवलपिंग नेशंस, और इंडिया को भी ग्लोबल साउथ का पार्ट ही माना जाता है। तो बहुत सारे ऐसे गरीब देश, डेवलपिंग देश जो हैं, उनके लिए ये वैक्सीन आशीर्वाद रूप हो सकती है, क्योंकि आपको बहुत बड़े बदलाव आपकी लॉजिस्टिक्स और स्टोरेज फैसिलिटी में नहीं करने हैं। The emergency use approval makes it easier for similar assent to vaccine tested and manufactured in India. हमारे देश में भी जो uh, ये सेम वैक्सीन है तो इसको भी ग्रीन सिग्नल मिल जाएगा based on this thing. Now the thing is कि यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी ने, ई एम ए ने ये कहा है कि हमें और ज़्यादा एडिशनल इंफॉर्मेशन चाहिए एस्ट्राजेनेका की क्वालिटी, सेफ्टी और एफिकेसी को लेकर। उसके बाद ही यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी जो है वो इसको ग्रीन सिग्नल देगी। दूसरी एक इंटरेस्टिंग चीज़ जो यूके के साइंटिस्ट, वहाँ की कंपनीज और वहाँ के रेगुलेटर्स ने की है वो ये है कि जो फर्स्ट डोज दिया जाता है और जो सेकंड डोज दिया जाता है तो इसके बीच में लगभग चार हफ्तों का यानी कि एक महीने का गैप रखा जाता था। अब इन्होंने क्या किया कि उन्होंने फर्स्ट डोज दिया और सेकंड डोज जो है वो लेट्स से आपने छः हफ्तों के बाद दिया, डेढ़ महीने के बाद। तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ सामने आई कि अगर आप थोड़ी इसकी जो जो गैप है इसको थोड़ा अगर एक्सटेंड कर देते हैं तो वैक्सीन कुछ अच्छी तरीके से काम करती है। दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि अगर आपने कुछ हफ्ते ऐड कर दिया, कुछ दिन एक्स्ट्रा, आपको फर्स्ट जनवरी को दिया गया था, नेक्स्ट डोज आपको थर्टी फर्स्ट जनवरी से पहले मिलना था, लेकिन सरकार ने आपको फिफ्टींथ फरवरी को डोज दिया। तो ऐसा लगता, मीन्स नॉर्मली ऐसा लगता है कि ये तो डिले हुआ तो हमारे बॉडी के ऊपर इसकी नेगेटिव इम्पैक्ट होगी या फिर हम कोरोना वायरस हमें हो सकता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि थोड़ा डिले किया गया तो ज़्यादा फाइट करने की क्षमता बॉडी ने डेवलप की। तो दिस इज, तो इसका फ़ायदा ये हुआ कि पहले ये था कि लेट्स से आप सौ लोगों को अगर आपको इनोक्यूलेट करना है, उनको वैक्सीनेशन देना है, तो आपको 200 डोजेस तैयार करने पड़ेंगे, इसने एक महीने के अंदर। अगर आपका ये टारगेट है, समझने की बात है कि आपको 100 लोग हैं, राइट, तो आपको चाहिए दो दो सौ डोजेस एक महीने में। आपका ये टारगेट है कि सौ लोगों को वैक्सीनेट करना है। लेकिन अगर आप इस एक महीने को 1.5 कर दें तो अब आपके पास वक्त ज़्यादा हो गया, तो आप ज़्यादा डोजेस पैदा कर पाएंगे और ज़्यादा लोगों को कवर कर पाएंगे। तो ये एक टाइम जो है, टाइम को जीतने की जो एक टेक्निक है या फिर टाइम का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करने की जो टेक्निक है, ये काफ़ी एक इंटरेस्टिंग टेक्निक है। अब देखते हैं कि हमारे देश में, मीन्स यूके ने तो इस चीज़ की परमिशन दे दी है, तो फिलहाल हमें क्या करना चाहिए हमारे देश में ये ये जो टाइम गैप है उसको थोड़ा एक्सटेंड करके यूके जो कर रहा है उसी चीज़ को यहाँ पर रेप्लिकेट करके, रेप्लिकेट यानी कि उसी पैटर्न को यहाँ पर हम कॉपी पेस्ट करें और देखें कि वाकई में ये एक इफेक्टिव वे है या नहीं। Moving on to the third topic, Madan B Lokur साहब ने ये आर्टिकल लिखा है। ये uh, मदन बी लोकुर साहब जो हैं वो justice Madan B Lokur supreme court के जज रह चुके हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 213 सब आर्टिकल 1 है। इस आर्टिकल में यह कहा गया है कि जब किसी राज्य में जो लेजिस्लेटिव, यहां पर हम बात करें, जब भी राज्य की बात करें तो we are talking about governor, right, राज्यपाल। ऑर्डिनेंस के साथ जुड़ी हुई जुड़ा हुआ ये टॉपिक है या फिर ऑर्डिनेंस के साथ जुड़ी हुई ये बात है। तो लेजिस्लेटिव असेंबली अगर सेशन में नहीं है और आपके राज्य में लेट्स से कई ऐसे राज्य हैं हमारे देश में, और बताइए कितने ऐसे राज्य हैं हमारे देश में जहां पर आपको लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल, विधानसभा और विधान परिषद, ये दोनों देखने को मिलती है। मुझे फिगर नहीं चाहिए, I want the names. तो जो नाम है स्टेट्स के वो आपको कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करना है। तो अगर लेजिस्लेटिव असेंबली सेशन में नहीं है, अगर लेजिस्लेटिव काउंसिल सेशन में नहीं है, दोनों हाउसेस अगर सेशन में नहीं है, अगर आपके राज्य में लेट्स से लेजिस्लेटिव काउंसिल है लेकिन लेजिस्लेटिव असेंबली जो है वो सेशन में नहीं है और लेजिस्लेटिव काउंसिल सेशन में है फॉर व्हाटएवर रीज़न, तो फिर आप ऑर्डिनेंस नहीं जाहिर कर सकते। तो जब ऐसे सर्कमस्टेंसेस क्रिएट होते हैं, जब गवर्नर को लगता है कि कुछ ऐसी चीज़ें हो गई हैं या फिर हो रही हैं कि अब हमें आ, या फिर गवर्नर को ये लगता है कि अब एक एक वक्त आ चुका है, कोई ऐसा प्रॉब्लम सामने आया है जिसको सॉल्व करने के लिए लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा की राह नहीं देखी जा सकती, उस टाइम पर वो ऑर्डिनेंस जो है उसको प्रोमलगेट यानी कि इश्यू कर सकते हैं।
आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। इसकी ती, तीन प्री कंडीशंस हैं। State legislature should not be in session, जो मैंने अभी आपको समझाया। दूसरी चीज़ कि ऐसी चीज़ उनको एक ऐसा सर्कमस्टेंस होना चाहिए, एक ऐसी ऐसी चीज़ होनी चाहिए कि लगता है कि कुछ एक्शन इसके ऊपर लेनी ही पड़ेगी, राइट। तो ऐसे सर्कमस्टेंसेस हों और इमीडिएट एक्शन की रिक्वायरमेंट हो, ये तीन चीज़ें जब फुलफिल होती है तब एक गवर्नर जो है वो ऑर्डिनेंस को प्रोमलगेट करते हैं, इश्यू करते हैं। और आर्टिकल 123 में प्रेसिडेंट के ऊपर सेम रूल्स अप्लाई करते हैं। जो मैंने अभी एक्सप्लेनेशन दिया वो राज्य के लिए गवर्नर और देश के लिए president. Now the thing is कि अगर आप कोई ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट करते हैं तो इतना तो देश का और इतना तो उस इतना इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो रहती ही है सरकार की। When I say सरकार, I am talking about governor and I am talking about president, कि एटलीस्ट ऑर्डिनेंस के इंट्रोडक्शन में एक्सप्लेनेशन दिया जाए कि क्यों इस पर्टिकुलर ऑर्डिनेंस की रिक्वायरमेंट, कौन कौन से ऐसे सर्कमस्टेंसेस थे, मेन मेन कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से ये डिसीजन लेना पड़ा कि आपने सेशन की राह नहीं देखी और आपने एक ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट किया। The reason for immediate action as yet not justi justiciable. Justiciable यानी कि आप इसको कोर्ट uh, में चैलेंज नहीं कर सकते, टेक्निकली आप इसको कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते। तो अगर किसी प्रेसिडेंट ने या फिर गवर्नर ने कोई ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट किया, इश्यू किया, तो फिर आप इसको कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि इसके ऊपर इंक्वायरी हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट का कहना यह है कि अगर आपका डिसीजन ऐसा कुछ है तो फिर नहीं, इसके ऊपर अगर हमारे पास ये मैटर आएगी तो हम देख सकते हैं उसको, हो सकता है कि हम उसके ऊपर कुछ कहें, आपको यस भी कहें या फिर उसको नो भी कह दें। अब बात यहाँ पर है Uttar Pradesh prohibition of unlawful conversion of religion ordinance. ये बात है, ये ऑर्डिनेंस जो जिसको कॉमनली एंटी लव जिहाद ऑर्डिनेंस कहा जाता है, एंटी लव जिहाद के लव जिहाद की जो भी गेम चल रही है सो कॉल्ड, तो उसको बंद करने के लिए एक सरकार ने ऑर्डिनेंस, और इस ऑर्डिनेंस को लेकर कोई ऐसा खास एक्सप्लेनेशन नहीं दिया गया है। तो that is point number one that you need to keep in mind के एक्सप्लेनेशन जो है क्यों इसकी आवश्यकता है इसके बारे में कुछ नहीं कहा गया है। अब एक सर्कमस्टेंस को इमेजिन करते हैं, राइट, कि देखिए अगर लेट्स से लेट्स चलो मान लेते हैं कि फोर्सफुली या फिर you know हमारे देश में बहुत ऐसे खास करके लड़कियां बहुत ही you know भोली हैं, ऐसा हम मान लेते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। I am not saying कि भोली का मतलब यहाँ पर जो सरकार मान रही है ये ऑर्डिनेंस इश्यू करके, इसका मतलब ये है कि लड़कियां जो हैं वो अपना डिसीजन पावर नहीं ले, मीन्स उनके उनके अंदर डिसीजन पावर नहीं है और वो डिसीजन नहीं ले सकती। ऐसा ही हुआ ना कि आपको इस प्रकार के ऑर्डिनेंस को इश्यू करना पड़ रहा है। एडल्ट व्यक्ति अगर आप वोट दे सकते हैं, आप I think marriage से तो बहुत ही ज़्यादा हमारे देश में ड्राइविंग करना है, राइट। हर साल कहीं आपने सुना कि मैरिज करने के बाद एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई। You know marriage is not the reason for death, लेकिन रोड में हमारे देश में हर रोज़ लगभग 400-500 लोगों की मृत्यु होती है और उतने उनसे ज़्यादा लोग डिसेबल हो जाते हैं। तो पाँच लाख जितने लोग जो हैं वो, वो डिसेबल होते हैं कुछ, और डेढ़ लाख या फिर डेढ़ लाख से ज़्यादा लोगों की मृत्यु होती है बिकॉज ऑफ रोड एक्सीडेंट्स. तो ज़्यादा खतरनाक क्या है? ऑफ कोर्स रोड एक्सीडेंट्स हैं। तो ऐसी चीज़ जो सरेआम हो रही है रोड एक्सीडेंट्स, उसको रोकने के लिए हम इतने ज़्यादा चिंतित नहीं हैं। लेकिन हम ये मानते हैं कि लोग जो means what I was trying to tell you is कि अगर 18 इयर्स के बाद आप ड्राइविंग लाइसेंस लेकर रोड पर जा सकते हैं, जो एक बहुत ही रिस्की चीज़ है, राइट, तो उसको रोकने के लिए सरकार क्या कर रही है। लेकिन मैरिजेस, राइट, इंटरफेथ मैरिजेस, अगर कोई ए कम्युनिटी का लड़का या फिर ए कम्युनिटी की लड़की, बी सी डी जो भी आपको नाम दे सकते हैं, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी एक्सेट्रा, तो मैरिज अगर दोनों करना चाहते हैं और दोनों एडल्ट हैं, लड़की की उम्र लीगली 18 इयर्स प्लस होनी चाहिए, लड़के की उम्र 21 प्लस होनी चाहिए। और ऐसा नहीं है कि मैं ये कह रहा हूँ कि ये लीगल है, आप लॉज देख लीजिए, आप कॉन्स्टिट्यूशन देख लीजिए, कॉन्स्टिट्यूशन को समझेंगे, लॉ को समझेंगे, तब पता चलता है कि ये तो हमारे you know freedom है हमारे देश में कि आप जिससे चाहे उससे, अगर आपकी राइट एज है और आपने डिसीजन लिया है, अगर आप कैपेबल हैं तो फिर आप कर सकते हैं मैरिज, इसमें सरकार को कोई दखल अंदाजी देने की आवश्यकता ही नहीं है। तो इस ऑर्डिनेंस के माध्यम से सरकार ये कहना चाहती है कि एक मास कन्वर्जन चल रहा है। तो क्या हर गली में, हर कॉर्नर में देश में ये मास, या फिर उत्तर प्रदेश में हर जगह पर, हर एक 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 घर पर जाकर पूछे तो आपको हाँ यार ये हमारे तो लड़का या फिर लड़की को किसी ने कन्वर्ट कर दिया, क्या ऐसा चल रहा है? ऑफ कोर्स नॉट. दूसरी जो इंटरेस्टिंग चीज़ वो ये है कि अगर मास कन्वर्जन चलते तो क्या पुलिस को या फिर इंटेलिजेंस ब्यूरो को इसके बारे में पता नहीं होता? अगर इलीगली, अगर तलवार की धार पर किसी को कन्वर्ट किया जा रहा है तो सरकार को और पूरे समाज को पता चल जाएगा कि क्या चीज़ चल रही है। तो ये सीक्रेट कैसे हो सकता है?
Assuming a somewhat unbelievable scenario does exist, how does one justify immediate action for promulgating an ordinance? तो फिर अगर ये रियलिटी में अगर ऐसा नहीं है तो फिर ऑर्डिनेंस को प्रोमोलगेट करने की रिक्वायरमेंट कहाँ से आई? फिर ये जो ऑर्डिनेंस है उसमें सेक्शन थ्री है। Section three prohibits conversion or attempt to convert any person from one religion to another by coercion or fraud etcetera or by marriage. आप ऑफ कोर्स फ्रॉड से अगर किसी को ये कहते हैं कि आपको इतने पैसे मिलेंगे और आप कन्वर्ट हो जाइए, तो मेरा मानना है ये चीज़ गलत है। अगर आप किसी को बड़े बड़े वादे दिखाकर कन्वर्ट कर रहे हैं उनको और फिर वो चीज़ नहीं फुलफिल करते तो ये गलत है। लेकिन अगर किसी को जेन्युइनली मैरिज राइट किसी के साथ करने हैं और मैरिज तो इलीगल है नहीं, तो फिर उसमें क्या प्रॉब्लम है? That is one question. दूसरी चीज़ सेक्शन सेवन है। अब सेक्शन सेवन में ये कहा गया है कि अगर पुलिस ऑफिसर को ये लगता है कि यहाँ पर मैरिज के माध्यम से किसी का कन्वर्जन किया जा रहा है, तो मैजिस्ट्रेट को पूछे बिना सीआरपीसी के तहत पुलिस जो है, पुलिस ऑफिसर जो हैं, वो उस व्यक्ति को रोक सकते हैं, उसकी उसको अरेस्ट कर सकते हैं। तो आप मैरिज करें उससे पहले, आप क्राइम करें उससे पहले आपको प्रिवेंट किया जा सकता है, रोका जा सकता है। तो ये है। अगर मान लीजिए कि आपको मैरिज नहीं करना है, आप एक्स कम्युनिटी के हैं और आपको जेड जो धर्म है वो बहुत पसंद आता है, उसके विचार, उसकी फिलोसॉफी आपको बहुत पसंद आती है, तो आप सोचते हैं कि मुझे इस धर्म में, में कन्वर्ट हो जाना है, आपको उस धर्म को अपनाना है, तो भी आपको प्रूव करना पड़ेगा। बर्डन जो है वो आपके ऊपर होगा सेक्शन एट के तहत, सॉरी सेक्शन ट्वेल्व के तहत आपके ऊपर बर्डन होगा। आपको ये साबित करना पड़ेगा कि आप फ्रॉड या फिर कोर्जन या फिर चीटिंग के लिए कन्वर्ट नहीं हो रहे हैं। और same thing goes with a marriage. अगर आप मैरिज करते हैं तो आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को ये प्रूव करना पड़ेगा। प्रश्न ये भी है कि अगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ये चीज़ को रिजेक्ट कर दे तो उसके बाद क्या होगा? तो ordinance is prone to abuse. ये जो ऑर्डिनेंस है ऑफकोर्स इसका एब्यूज़ होगा। दूसरी चीज़ ये, एक ऐसा सिनारियो भी हो सकता है कि कोई एक्स और वाई, लड़का और लड़की जो हैं कहीं पर बैठे हैं, आपने देखा कपड़ों से आपको पता चल गया, जो पी के फिल्म में दिखाते हैं you know कि रिलीजियन जो है वो कपड़े या फिर फैशन के साथ जुड़ा हुआ है, कि आपने कुछ ख़ास प्रकार के कपड़े पहने तो लोग आपको कहेंगे कि ये हिंदू हैं, ये मुसलमान हैं, ये क्रिश्चियन है एक्सेट्रा। तो अगर आपने एक लड़के और लड़की को देखा और आपको लगा कि ये चीज़ आपको पसंद नहीं है, आपको ये पसंद नहीं है कि इस कम्युनिटी का लड़का इस कम्युनिटी की लड़की के साथ बैठे, तो आप पुलिस को फ़ोन करेंगे और कहेंगे कि मैंने ये देखा है कि यहाँ पर कन्वर्जन की बातें हो रही थी और लड़की को कन्वर्ट किया जा रहा है, आप देख लीजिए यहाँ पर है वो लड़का और लड़की। तो पुलिस जो है वो उस लड़के को गिरफ्तार कर सकते हैं, सिर्फ उस लड़के को नहीं, उसके परिवार के लोगों को भी गिरफ्तार किया जा सकता है। तो क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल है?
The answer is of course not. ये कॉन्स्टिट्यूशनल बिल्कुल नहीं है। Moving on, instant loan apps. Times of India का ये एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। कुछ टाइम पहले ये चीज़ हमारे सामने आई और पुलिस का मानना यह है कि 21,000 करोड़ रुपीस का ये रैकेट है, instant loan applications in the sense mobile apps. तो मोबाइल में ऐप डाउनलोड करें और ऐप आपको लोन मिल जाएगी। तो आप सोचेंगे कि मेरे बैंक में पैसे आ रहे हैं तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, मेरे बैंक में से पैसे तो जा नहीं रहे हैं, मेरे बैंक में तो पैसे आ रहे हैं। तीन सुसाइड्स हुई हैं तेलंगाना में और एक चाइनीज़ कनेक्शन भी इसमें मिला है। एक चाइनीज़ नेशनल जो है वो ये कॉल सेंटर चलाता था। अब प्रॉब्लम यह है कि बहुत ही ईजी मनी, ईजीली आपको पैसे दिए जाते थे। आप अपना आप मोबाइल फ़ोन में ये ऐप डाउनलोड करें, आप आधार कार्ड की डिटेल्स दें, बैंक के स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करें और आपको कहीं पर नहीं जाना है, बस घर बैठे फ़ोन से ही आपको ये लोन जो है वो मिल जाएगा, आपके बैंक अकाउंट में ये पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे। इंटरेस्ट रेट ऑफ कोर्स ज़्यादा होगा क्योंकि सिक्योरिटी यहाँ पर ना के बराबर है, आपने कोई चीज़ सिक्योरिटी में नहीं दी है तो इंटरेस्ट रेट बहुत ही ज़्यादा होता है। अब अगर आप ये लोन पे नहीं कर पाए तो ये लोग क्या करते हैं, क्योंकि जब आपने ये मोबाइल ऐप डाउनलोड किया था और लोन की एप्लीकेशन दी तो उन्होंने आपके सारे phone contacts, details, you know personal details, ये सारी डिटेल्स उनके पास हैं। तो ये लोग आपको दूसरी एक एडवर्टीज़मेंट के माध्यम से ऑफर करेंगे कि अगर आपकी लोन को रीपे करना है तो हम आपको दूसरी लोन देंगे और वो दूसरी लोन जो है वो उसका इंटरेस्ट रेट और ज़्यादा होगा, तो आप लोन के चक्कर में फंसते जाएंगे, आपको अपनी प्रॉपर्टी बेचनी पड़ेगी और लोन अगर आपने एक बार ले ली तो आप डेट ट्रैप में फंस ही जाएंगे। इस प्रकार की डिज़ाइन है इसमें। और कलेक्शन एजेंट्स जो हैं, लोकल कलेक्शन एजेंट्स को भेजा जाता है, आपको परेशान किया जाता है घर पर आकर, you know how they behave and things. और इतना ही नहीं, आपका डेटा यूज़ करके आप, आप क्योंकि आपने एक्सेस दिया था इस डेटा का, तो यही डेटा यूज़ करके वो सोशल मीडिया के ऊपर भी आपको बदनाम करते हैं। तो हर तरफ से आपके ऊपर प्रेशर डाला जाता है। और बहुत सारे लोग जो हैं, तेलंगाना में तीन आत्महत्या इस वजह से हुई। आरबीआई ने इस प्रकार के ऐप्स को परमिशन दी ही नहीं है। और ये एक और चीज़ है कि आज के ज़माने में देखिए कितनी नई नई अच्छी कंपनीज भी आ रही हैं, लेकिन इस प्रकार के भी बिजनेस मॉडल्स हैं, इस प्रकार की भी कंपनीज हैं जो लोगों को लूट रही हैं। और प्रश्न ये है या फिर चिंता का विषय ये है कि हमारी जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, बड़ी बड़ी एजेंसीज हैं लाइक आरबीआई एक्सेट्रा, राइट, इनके पास इतने पढ़े लिखे अच्छे समझदार एक्सपीरियंस लोग हैं, तो ये लोग इस प्रकार की चीज़ों को सोच नहीं पाते या फिर रोक नहीं, जब कुछ गलत होता है उसके बाद ही कुछ एक्शन लिया जाता है, कितने सारे लोग बर्बाद हो जाते हैं। तो आई थिंक यहाँ पर हमें और ज़्यादा प्रोएक्टिव बन के हमारी जो एजेंसीज हैं आज के ज़माने में, क्योंकि मोबाइल के ऊपर कितनी you know digital world में कितनी सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं, तो एडवांस में ये सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कशन होनी चाहिए कि अगर ऐसा होता है तो क्या करेंगे, या फिर दुनिया के अगर किसी देशों में ऐसा हुआ है तो इसका एक्सेस होना चाहिए ताकि आप राइट टाइम पर डिसीजन ले सकें। तो modernising policing to meet cyber threats and a strong data protection law. Strong data protection law की भी आवश्यकता है। यहाँ पर क्या हुआ, क्योंकि हमारे देश में कोई खास ऐसा प्रोटेक्शन नहीं है डेटा प्रोटेक्शन लॉ, तो इसकी वजह से ये सारे अब्यूजेस जो हैं वो हमें देखने को मिलते रहते हैं। And that's everything in today's discussion dear friends. तो ये हैं कुछ न्यूज़ आइटम्स, आप पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद इसको देख लीजिएगा। एंड आई थिंक ये बहुत टाइम हो गया, राइट, आई फेस्ड कैमरा। एक बार स्टूडियो में से मैंने रिकॉर्ड किया था, हमारी जो ऑफिस है study iq का स्टूडियो, तो वहाँ से I think it's been two years, two two years, दो साल पहले शायद एक ऐसा रिकॉर्ड किया था मैंने। एंड अब अब तो यही you will see me every day, तो it's very exciting for me as well. थोड़ा वियर्ड फील होता है, पहले कैमरा नहीं था तो it was a different thing, but अब कैमरा है, बट दैट्स फाइन। नई चीज़ें तो ट्राई करनी ही पड़ेगी और आई स्ट्रांगली बिलीव कि धीरे धीरे अपनी बाउंड्रीज़ को you know हर एक व्यक्ति को, हर एक ऑर्गेनाइजेशन को नए नए बदलाव करके चीज़ों को इम्प्रूव करना चाहिए। तो I think this is we are heading in a direction in a sort of improvement. तो थोड़ा इंटरेक्टिव भी लगेगा आपको, थोड़ा मज़ा भी आएगा आई थिंक you know. तो ये है पूरा इसके पीछे जो मेन आइडिया है वो यही है कि आपको थोड़ा ज़्यादा इंटरेक्टिव लगे, वो एक मोनोटोनियस ना लगे, ऐसा ना लगे कि सिर्फ आप एक स्क्रीन देख रहे हैं, एक व्यक्ति भी है जो बात कर रहा है, आपको दिखेगा। तो that's everything from my side dear friends. Make sure कि ये न्यू ईयर सेल का आप लाभ ज़रूर उठाएं। सारी इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ से मिलेगी? हमारे मोबाइल ऐप से। तो डाउनलोड करें हमारा मोबाइल ऐप। और कल है संडे, तो make sure you enjoy your weekend. Rest और रिपेयर भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, तो repair yourself and let's meet on Monday. Till then enjoy your studies. और हाँ, बताइएगा ज़रूर, हाँ आज का जो सेशन है विद फेस एंड ऑल, तो ये आपको कैसा लगा? Do let me know in the comment section. मैं आपके फीडबैक का इंतज़ार ईगरली कर रहा हूँ। Thank you very much. God bless you all. जय हिंद।